डाउनलोड पोको एफवन फोन लॉंचर एंड वालपेपर्स ओन यूर एन शोमी फोन हाई फ्रेंड सिद्धाय थेर फॉर्म टेक्नोबस.net जैसे कि आप देखी पारे होंगे अभी हमारी रेड्मी नोट 5 के ओपर काफी अलग सा लुक है तो आज का वीडियो इसी के ओपर है कि मैं आपको बताऊंगा कैसे के लॉंचर आपको इंस्टॉल करना और कैसे जो पीछा बैग्राउंड देख रहे हैं वाल पर इसको आपने शोमी फोन में यूज़ कर सेकते हैं तो चलिए देखते हैं तो जैसा का आप सबको पता ही है कल शोमी ने पोको एफ वन फोन को जो है इंडिया में अनूंस कर दिया है और 29 अफ अगस्त से आपको ये फिल्प कार्ट में मिल सकते हैं तो मैं आपको बताऊंगा जैसे आपने थोड़ी तरह पहले लॉंचर देखा और वाल पेपर देखें इसको कैसे आपने फोन में यूज़ कर सकते हैं दिस्प्शन में उसमें जाकर आप आप जो है लॉंचर की आपके फाइल और को उस फाइल को ढूर्ट के जो ऑक आप एपने फोन में ऐसे कर चुकी है जैसे कि आप देख पारें सारे वाल वेपर हमने आपे सेव कर लिए हैं साथ वाल वेपर आपको मिलेंगे उस जिप फाइल के अंदर वाँ जिप कर ले रहे हैं और आपको एक शौमी पोको एफवन लॉंचर एपी के फाइल मिलीगी मैं थोड़ा पास पर दिखा जाता हूं ये दिखे हैं यह वाली फाइल एपी के फाइल मिलेगी आपको अब इस लॉंचर को इंस्टॉल करने के लिए को क्या करना है सिर्फ एक वाले इस पर टैप करना है टैप पर कि इस पर इंस्टॉल पे क्लिक करते ही थोड़ी दिर में बें इंस्टॉल होना शूरू हो अब डन कर देंगे, अब आपके फोन का लांचर था, अपने शौमी का लांचर था, वो पोको 1 F1 लांचर साथ चेंज हो चुका होगा, जैसे कि आप देख पा रहे होगे, हमारे फोन का जो लूक चेंज होगे, आइकन अलग हो गए है, सारे के सारे, और लांचर कुछ इस तर यूज़ करेंगे, जो बन जाएगा अब आपको लोकल फोटो से मिलेंगे, आपको टूटल साथ वाल पेपर यहां देखने को मिलते हैं, जो भी आपको वाल पेपर इन में से पसंद हो, उसको पर रहे सिकते हैं, आप इसको सेलिट करेंगे, एपलाई करेंगे, अब जो वो आपके फोन के डिफॉल्ट वाल पेपर हो चुका हुआ, तो कुछ इस तरीके से लुक बन जाएगा, कितना नीट एंड क्लीन लुक लग रहा है, इस टाइम पे आपका फोन का लॉंचर कॉफी अच्छा है, सिर्फ आपको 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 तरफ को स्वाइप करना है, और अगर आप इसको अनिंस्टॉल करना चाहें, चाहते हैं कि नहीं, Poco F1 लॉंचर को मैं यूज नहीं करना चाहता, और इसको अनिस्टॉल करना चाहता हूँ, तो आपको क्या करना है, सेटिंग्स पर जाके इंस्टॉल एप्स एक सेटिंग्स होती है, उस पे क्लिक करेंगे, उस पे जाके आपको सिस्टम लॉंचर को सर्च करना है, जैसे कि यह देख पा रहेंगे, इसको टैप करेंगे, टैप करते तीन ओप्शन देखने को बिलते हैं, फोर स्टॉप, अनिंस्टॉल अप्डेट्स, एंड क्लियर डाटा, अनिंस्टॉल अप्डेट्स पर क्लिक कर करेंगे, अब वीडियर अप्डेट को अनिंस्टॉल कर देगा, और आपको मैसेज लिखाएगा, अनिंस्टॉल सक्सस्फुली, होम के बटन कर दुआएंगे, आप वापिस अपने पुराने लॉंचर आ जाएगा, अगर आप चाहते हैं वापिस अपने पुराने वाल करना है, जो थीम एप्लिकेशन है, आपकी उसको खोलेंगे, अपकी जो डिफॉल्ट थीम होती है, फोन की, उसको एप्लाई कर लेंगे, एक पाट डिफॉल्ट थीम, एप्लाई, ये अप्लाई हो जाएगे, और आपकी पुराना वाल पेपर था, वो एज इस वापिस आज करते हैं, और उसके वाल पेपर को भी यूज कर सकते हैं, तो उमीद करता हूँ, सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगे, आपको कोई भी डाउट है, तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, डाउनलोड लिंक जो है, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप ल